What is an automatic transmission, also known as torque converter, जो कि आप देखोगे कि मेजॉरिटी ऑफ जो कार्स automatic दुनिया भर में, कुछ कुछ मार्केट में तो इनफैक्ट Torque कन्वर्टर्स जो हैं वो लगभग 90% से ज़्यादा बेची जाती है बनस्पत मैनुअल transmission के। तो ऐसा क्यों है और कैसे ये automatic transmission काम करता है एक मैनुअल transmission के बनस्पत या फिर उसके कंपैरिजन में, वही आज हम बात करने वाले हैं ICN Explains के ब्रांड न्यू एपिसोड में। सो, एक कार में वैसे तो बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बहुत सारे मूविंग पार्ट्स होते हैं, बट दो जो मेन चीज़ें हैं जो गाड़ी को चलाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, वन is an engine. ठीक है, इंजन का क्या काम है, वो आपके लिए पावर और टॉर्क प्रोड्यूस करता है आपकी गाड़ी को चलाने के लिए, बट वो अपने दम पर एक गाड़ी को नहीं चला सकता है। उसको चलाने के लिए चाहिए एक transmission, क्योंकि transmission का काम है उसी पावर और टॉर्क को सही रेशियो में व्हील्स तक पहुंचाना, चाहे आप automatic ले लीजिए या मैनुअल transmission ले लीजिए। तो जब एक गियर से दूसरे गियर में आप जाओगे तो आपको एक ऐसा मैकेनिज्म चाहिए जो कि शिफ्ट्स के दौरान, मतलब एक शिफ्ट से दूसरे शिफ्ट के दौरान इंजन को बंद ना होने दे, उसको इंडिपेंडेंटली चलाते रहने दे। इसीलिए डिफरेंट मैकेनिज्म्स होते हैं। जैसे कि अगर आप मैनुअल transmission की बात करोगे तो मैनुअल transmission में आपके पास में क्लच है। क्लच का क्या काम होता है? क्लच का ये काम होता है कि इंजन को आपका जो transmission है या फिर जो ड्राइव शाफ्ट है उससे डिसएंगेज करना या डिसकनेक्ट करना। आपने देखा होगा कि मैनुअल transmission में आपने फर्स्ट गियर लगाया, ठीक है, क्लच दबाया, फर्स्ट गियर लगाया, फिर क्लच दबाया, सेकंड गियर लगाया। जिस टाइम पे आप क्लच दबा रहे हो उस टाइम पर इंजन और ड्राइव शाफ्ट को डिसएंगेज कर रहा है वो, और जैसे ही क्लच से आप पाँव उठाते हो तो वापस से इन दोनों चीज़ों को कनेक्ट कर देता है, जिससे कि सीमलेसली सारी की जो सारी चीज़ें हैं वो काम करती रहे। तो ये हो गया मैनुअल transmission में। बट एक automatic transmission A K A torque converter में क्लच होता ही नहीं है और ये काम अकेला Torque converter कर लेता है। इंटरेस्टिंग है ना, कैसे ये काम करता है उसके बारे में, मतलब उसके वर्किंग प्रिंसिपल को समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि Torque converter जो केसिंग है उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स या सब कंपोनेंट्स होते हैं। तो Torque converter में मेनली चार कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है इंपेलर पंप, जिसमें कि ऑफकोर्स बहुत सारी ब्लेड्स लगी हुई होंगी। फिर उसके बाद में होता है एक स्टेटर, उसके अंदर भी और ज़्यादा शार्प ब्लेड्स लगी होती है। और फिर एक होता है आपके पास में टरबाइन, और टरबाइन नाम से जैसे पता है आपको कि आ, वहाँ पर भी जो ताड़ियाँ हैं या फिर जो फिन्स हैं वो बहुत सारी लगी हुई होती है। और साथ में एक Torque converter क्लच होता है या Torque converter लॉक आप उसको बोल सकते हो। ये सारी चीज़ें मिलके केस में जाते हैं और ये सारी चीज़ें फ्लूइड में या लिक्विड में डूबी हुई होती है। अब जो आपका इंपेलर पंप है वो इंजन से जुड़ा होता है, मतलब उसकी जो शाफ्ट आ रही होती है उससे जुड़ा होता है, और जब इंजन चलता है तो उसकी स्पीड के हिसाब से इंपेलर जो है वो चलता है।
और फिर आ, क्योंकि इसमें लिक्विड होता है तो उसकी जो सारी फिन्स हैं वो उस लिक्विड को आउटवर्ड स्प्लैश करती है, मतलब बहुत तेज़ी से स्प्लैश करती है। फिर वो स्टेटर में आता है। अब स्टेटर क्या करता है, स्टेटर में और ज़्यादा शार्प ब्लेड्स होगी तो वो उस आए हुए जो प्रेशर है उसको और ज़्यादा तेज से टरबाइन की तरफ थ्रो करेगा और इस हिसाब से वो जो ट्रांस जो पावर है बेसिकली जो इंजन से आ रही है वो आपके टरबाइन तक जा रही है और टरबाइन जो है वो बेसिकली transmission से आपका जुड़ा होता है, मतलब जो ड्राइव शाफ्ट होता है उससे जुड़ा हुआ होता है। अब ये जो इंपेलर है और टरबाइन है ये कैसे काम करते हैं, किस तरीके से ये फ्लो होता है सारा का सारा, उसको समझाने के लिए मेरे पास एक बहुत ही आ, मतलब अच्छा एक एक आ, हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। बहुत लोगों ने समझाया है, मेरे पास भी वही एक्सपेरिमेंट है और बहुत ही ईजी है उससे Torque converter को समझने का। So we have two fans here, one is this, इसको हम इंपेलर बोल देते हैं जो कि इंजन से जुड़ा हुआ है, और ये वाला transmission से जुड़ा हुआ है जिसको हम टरबाइन बोल देते हैं। एक बार को स्टेटर को थोड़ा दूर रखते हैं और आप देखोगे ये मेरा एक हाथ खाली है और मैं इस वाले फैन को जब चलाऊंगा इसकी हवा से जो दूसरा वाला जो है टरबाइन वो भी घूमने लग जाता है, जबकि मैंने इसको ऑन नहीं किया हुआ है, ठीक है। इनफैक्ट मैं इसको थोड़ा दूर भी अगर करूंगा इन दोनों को तो भी चलते रहेंगे। अब ये जो हवा का ट्रांसमिट हो रहा है, मतलब हवा जिस फ्लो में जा रही है उसको आप एक बार को लिक्विड से या फ्लूइड से रिप्लेस कर दीजिए। यहाँ पे जहाँ पर हवा फ्लूइड हो रही है और ये क्योंकि इसमें ब्लेड्स लगी हुई हैं इसकी वजह से ये भी घूम रहा है, आपने देखा होगा बहुत बार बचपन में भी किया होगा कि हमने बहुत बार वो खिलौने बनाए हैं जिसमें वो अपने आप वो घूमने लग जाता है हवा आ, के के बहाव से, वैसे ही हो रहा है। उसको आप फ्लूइड से रिप्लेस कर दीजिए कि फ्लूइड यहाँ से आएगा इंपेलर से और फिर टरबाइन को घुमाएगा। और फिर क्या होगा, एक और चीज़ हमें अचीव करनी है कि अगर हम ब्रेक लगा रहे हैं, ये मैंने ब्रेक लगा दिया, ब्रेक लगाने के बाद क्या हुआ, ये वाला जो आ, मतलब आपका इंपेलर है ये अभी भी चल रहा है और ये बंद हो गया है, ठीक है। अब मैं जैसे ही हाथ हटाऊंगा ये घूमना शुरू कर देगा। तो यही काम है बेसिकली आपका जो Torque converter है इस वर्किंग प्रिंसिपल पे काम करता है। But there is a catch, जो इंपेलर है वो जितने आरपीएम पे घूम रहा है, मतलब इंजन जितने आरपीएम पे घूम रहा है उतने आरपीएम पे ऑफकोर्स आपका इंपेलर घूम रहा है। और ये जो है जो कि यहाँ से एयर फ्लो हुआ और ये जब इसने घूमना शुरू किया तो ये कम आरपीएम पे घूमेगा हमेशा, वो एनर्जी लॉस होता है। अब उस एनर्जी लॉस को मिटाने के लिए हमें एक और डिवाइस की ज़रूरत है जिसको हम स्टेटर बोलते हैं। अभी मेरे पास है नहीं बट यहाँ पे मैं फोटो डाल दूंगा स्टेटर कैसा दिखता है। स्टेटर के अंदर भी बहुत ज़्यादा शार्प फिन्स होती हैं, तो स्टेटर को इस वजह से Torque converter भी कहा जाता है क्योंकि वो टॉर्क को मल्टीप्लाई करता है। अब यहाँ से जो टॉर्क आ रहा है वो स्टेटर उसको मल्टीप्लाई करेगा और इसकी स्पीड को जो है बढ़ाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर स्टेटर के लिए बहुत ही लेम सा एग्जाम्पल है, पर आपको बता दूं कि कैसे स्टेटर काम करता है। आपने बचपन में पेड़ पौधों में पानी दिया होगा, हम पाइप लगाते हैं, पाइप से आप पौधे में पानी दे रहे होते हो, फिर आप उसके आगे उंगली लगा लेते हो। उंगली लगाने के बाद में, अंगूठा लगाने के बाद में क्या होता है कि वो स्पीड जो है उसकी और तेज़ हो जाती है और वो और दूर जो है वो जा पाता है। तो वो जो स्पीड है वो उसको हमने इंक्रीज कर दिया है एक चीज़ लगा के, तो वहाँ पे वो स्टेटर काम कर रहा है कि उसकी फिन्स जो है वो उस तरीके से काम कर रही है। अब आते हैं फोर्थ कंपोनेंट पे, जो कि कंपैरेटिवली एक न्यूअर इन्वेंशन है। पहले वाले जो सारे Torque converter आते थे उनमें नहीं आता था। इसको टीसीसी बोलते हैं, Torque converter क्लच या Torque converter लॉक आप बोल सकते हो। इसका क्या काम? Torque converter क्लच क्या करेगा, बेसिकली पूरा का पूरा जो मैकेनिज्म है उसको एक साथ जोड़ देगा। क्योंकि अगर आप देखोगे कि जो आपका टर्बाइन है वो लूजली माउंटेड है, पर मान लीजिए अगर आप टॉप गियर में चल रहे हो, ओवर ड्राइव गियर में आप चल रहे हो, तो उस वक्त क्या होता है कि आप जब वो Torque converter क्लच इन सब चीज़ों को जोड़ देगा, उस वक्त ये सारा का सारी जो, जो कंपोनेंट्स है वो एक साथ घूमने लग जाएंगे, जिसकी वजह से आपका टेक्निकली इंजन जो है वो डायरेक्टली कनेक्ट हो गया transmission से, और फिर आप टॉप स्पीड जो है वो कर सकते हो। तो ये चार कंपोनेंट्स मोटे मोटे हो गए। तो इस तरीके से ये काम करता है। सालों से Torque कन्वर्टर्स इस्तेमाल होते हुए आए हैं। अब कई लोग बोलते हैं कि Torque कन्वर्टर्स फास्ट नहीं है। अगर ऐसा है तो आप BMW के जो Torque कन्वर्टर्स हैं उनको देखिए, जो ZF सप्लाई करता है। तो torque converters can be fast, depends कि आप उनके साथ में क्या करना चाहते हो, जो कि हमने देखा है कि ZF ने भी करके दिखाया है। आज भी सबसे ज़्यादा रिलायबल अगर कोई automatic transmission है वो इसी को माना जाता है, और इसी वजह से आज भी अमेरिकन मार्केट में और इनफैक्ट बहुत सारे स्मॉलर मार्केट्स में, जापानीज मार्केट में जो कि CVT पे इन्वेस्ट करते हैं, वो लोग भी Torque converter ऑफर करते हैं। तो ये कुछ है Torque converter के बारे में। आई होप आपको ये ICN Explains का ये वाला वीडियो पसंद आया है। कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि ये transmission वाली सीरीज़ है, अभी मैंने Torque converter समझाया है आपको, फिर मैं वर्किंग प्रिंसिपल पे आऊँगा, डुअल क्लच transmission के AMT में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, और CVT के भी, तो वो सब चीज़ें आपको मिलेंगी। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, और वो लाइक भी दबा दीजिए, जिससे कि यूट्यूब को पता पड़ जाए कि भैया ठीक ठाक काम हो रहा है। Thank you so much people for watching this video.